नमस्ते दोस्तों, आज हम कंपेर करेंगे इंडिया की सबसे बड़ी दो e-commerce राइवल्स, Amazon और Flipkart को जैसे कि हम सब जानते है Amazon एक international company है, जो लगबग 17 देशों में operate करती है Amazon की शुरुआत 1994 में Jay Bezos ने की थी, वही Flipkart इंग भारतिया company है जो सिर्फ भारत में अपने प्रोड़क बेशती है, Flipkart की शुरुआत 2007 में सचिन बंसल और बिनी बंसल ने की थी यानि लगबग Amazon के 14 साल बाद, इंट्रेस्टिंग बाद तो ये है कि Flipkart के दोनों founders ने कुछ साल Amazon के लिए एक काम भी किया है आपको जानकर आच्छे रहोगा इन दोनों कमपनियों की शुरुआत ओनलाइन बुक से लिंग से हुई थी लेकिन दोनों कमपनिया आज लगबग करोडो प्रोडक्स बेशते हैं और उन प्रोडक्स इंफॉर्मेशन के बारे में बात करें तो Flipkart Amazon के मुकाबले कापी अच्छी तरह से प्रोडक्स इंफॉर्मेशन देता है हम में से काफी लोग नया प्रोडक्स लेने से पहले उस प्रोडक्स के रिवीश चेक करते हैं इसी वज़े से किसी भी e-commerce कमपनी के लिए रिवीश सिस्टिम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन है और एक सर्वे की अनुसार Amazon का रिवीश सिस्टिम फ्रिपकाड से बेटर बताया गया है और All Our Customer Experience की बात करें तो Amazon फ्रिपकाड से एक स्टेप आगे है Amazon ने अपने कस्टमर को प्रेमियूम एक्स्परेंस देने के लिए Amazon Prime की शुरुआत की जिसमें वो आपने कस्टमर को One Day Delivery, Early Access of Deals जैसे अनिक प्राइम बेनेफिट्स प्रोवाइड करता है साथी साथ Movies, Music और Web Series जैसे Entertainment में भी फ्री में देता है उसको कॉंपेटिशन देने के लिए Flipkart ने 2018 में Flipkart Plus की शुरुआत की जिसमें कस्टमर को Coin Collect करने होते है जो Flipkart की ही सबसेडरी कमपनी है वही Amazon अपने ही Amazon Logistics का उप्योग करता है 2016 में Flipkart ने ही इंडिया में सबसे पहली Cash on Delivery का उप्शन कस्टमर को दिया था उसकी बदोलत आज भी इंडिया के लोग Amazon से ज़्यादा Flipkart पर भरुशा करते है Amazon अपने कस्टमर को सस्ता माल और बहतरिन कलेक्शन देता है वही पर Flipkart अपने कस्टमर को High Value Goods बहतरिन तरीके से प्रवाइड करता है तो दोस्तो कमेंड में जरूर बताना आप कौन सी e-commerce कमपनी को प्रेफर करते है